Lok Sabha चुनाव में हार के बाद दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने कार्यकर्ताओं का उत्साह बढ़ाया। सीएम ने हार स्वीकार कर अगले साल होने वाले विधानसभा चुनाव पर उनको ध्यान केंद्रित करने के लिए कहा।
पूरे देश के अंदर एक इन चुनावों में अलग किस्म का माहौल था, पूरे देश के अंदर, और दिल्ली उससे अछूती नहीं थी। दिल्ली के अंदर भी उसी किस्म की आंधी बह रही थी जो पूरे देश के अंदर बह रही थी। और दूसरा कारण, आप लोग भी जब कई जगह जा रहे थे और मेरे को भी सुनने को मिलता था, कई लोग कहते थे कि जी ये तो बड़ा चुनाव है, ये तो राहुल जी और Modi जी का चुनाव है, ये तो केजरीवाल जी का चुनाव नहीं है। केजरीवाल जी का चुनाव आएगा तो सारी कसर पूरी करेंगे, ये तो राहुल जी का। और कहते थे कि नहीं कहते थे? मैं केवल ये कहना चाहता हूं, कुछ कार्यकर्ताओं को मैं पिछले कुछ दिनों से जब मिल रहा हूं तो वो थोड़े मायूस नजर आ रहे हैं। मैं उन्हें कहना चाहता हूं, मायूस होने की क्या बात है, जब पूरी दिल्ली की जनता आपकी तारीफ कर रही है, पूरे देश की जनता आपके कैंडिडेट्स की तारीफ कर रही है, पूरे दुनिया की जनता आपके कामों की तारीफ कर रही है, आपको तो कॉलर ऊंची करके, सर ऊंचा करके घूमने की जरूरत है। आपने अपना काम किया, दिल्ली की जनता ने सोचा ये उनका ऊपर वालों का चुनाव है, अब दिल्ली की जनता के पास जाके बोलना कि जी बड़ा चुनाव खत्म हो गया, अब छोटा चुनाव आ गया, अब छोटे चुनाव के अंदर काम के ऊपर वोट पड़ना चाहिए, नाम के ऊपर वोट नहीं पड़ना चाहिए।